Hello welcome back to my channel Digital Medi Life. मैं हूँ इसके मासूद और आज बताने वाला हूँ Lactoflow Veg Capsule के बारे में। जो माँ की दूध नहीं बन रही है और जो बच्चा माँ की दूध ग्रहण नहीं कर पा रही है, वो इस कैप्सूल हेल्प करेगी, बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। और भी डिटेल्स में इस कैप्सूल के बारे में जानकारी बताऊंगा, तो इस वीडियो को पूरा देखना, पूरा देखोगे तो फुल ऑफ इंफॉर्मेशन मिलेगी। और इस कैप्सूल को लेने से क्या साइड इफेक्ट देखने को मिलता है और कौन सी टाइम में इस कैप्सूल को लेना चाहिए और इस कैप्सूल का बेनिफिट क्या है, इंग्रेडिएंट्स, एमआरपी पूरा बताने वाला हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Lactoflow Veg Capsule जो कंपनी ने बनाते हैं, मार्केटिंग करते हैं, वो है मनीष फार्मास्यूटिकल। बहुत बढ़िया कंपनी है। वन स्ट्रीम में टेन कैप्सूल आते हैं, जिसका एमआरपी है टू हंड्रेड फिफ्टी। इसमें जो इंग्रेडिएंट्स है टाउरोनी या पायरिडॉक्सिन या ग्लाइसिन भी मौजूद है या एल ग्लूकोमेथाइन भी है। तो पूरा वेज कैप्सूल है, सभी माँ इसको ले सकती है। तो आप जानते हैं किन कंडीशन में डॉक्टर इस कैप्सूल को प्रिस्क्राइब किया जाता है। मेनली इस कैप्सूल को प्रिस्क्राइब किया जाता है तभी जो माँ की दूध नहीं बन रही है वो, और जो बच्चा माँ की दूध ग्रहण नहीं कर पा रही है, तो इस कैप्सूल को यूज़ किया जाता है। मतलब जो माँ की दूध नहीं बन रही है बहुत सारे कारण में हो सकती है, जैसे कि हेल्थ सप्लीमेंट की वजह से भी हो सकती है। मतलब खाना अच्छी नहीं खा रही है, अच्छी नहीं खाना मिल रही है, उसके वजह से भी दूध नहीं बन रही है। या माँ के जो ब्रेस्ट है वो सेल्स ब्लॉक होने की वजह से जो बच्चे वो पी नहीं पा रही है, उस कंडीशन में इस कैप्सूल को दिया जाता है। दूध नहीं ले पा रही है मतलब जो ब्रेस्ट के सेल से वो ब्लॉक है और इस कैप्सूल वो ब्लॉक को खोल देते हैं और बच्चे आसानी से पी सकता है। और इस कैप्सूल को लेने से जो माँ की दूध नहीं हो रही है वो भी बढ़ जाएगी, बहुत ज़्यादा ही बढ़ जाएगी, तो बच्चे आसानी से ले सकता है। तो इस कैप्सूल को लेने से बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये एक विटामिन कैप्सूल भी है, तो जो माँ लेती है वो हेल्थ सप्लीमेंट की जो कमी है वो भी पूरा करता है, और जो दूध नहीं बन रही है वो भी आसानी से आ सके, और जो ब्रेस्ट के सेल्स ब्लॉकेज है ब्रेस्ट पंप की दौरान दूध निकालना पड़ता है, उस कंडीशन में इस कैप्सूल को दिया जाता है और बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट भी मिलते हैं। तो इस कैप्सूल रिसेंट मार्केट में लॉन्च हुआ है और डॉक्टर प्रिस्क्राइब भी कर रही है और दो तीन पेशेंट अच्छे बेनिफिट दे रही है। बहुत बढ़िया कैप्सूल है, ये अच्छे दूध भी बन रही है और जो बच्चा टान नहीं पा रही है वो भी अच्छी तरह से निकल रही है, अच्छी तरह से पी रही है। बहुत बढ़िया कैप्सूल है, तो आप भी एक बार यूज़ कर सकते हो। तो डॉक्टर को पूछने के बाद ही यूज़ करना है। तो आप जानते हैं इस कैप्सूल को लेने से क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है। तो इस कैप्सूल को लेने से कुछ साइड इफ़ेक्ट नहीं देखने को मिलता है, कारण ये एक वेज कैप्सूल है, इसलिए कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं देखने को मिलता है। तो कॉमन और बहुत ज़्यादा रेयर साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है, जो माँ की गैस बनना या पेट में दर्द होना या पॉटी का समस्या होना, ये सारी प्रॉब्लम देखने को मिलता है। और इस कैप्सूल को यूज़ कैसे करना है, तो नॉर्मली डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करता है और डॉक्टर बताते हैं किस तरह से इसको लेने चाहिए। तो नॉर्मली पेशेंट को दो कैप्सूल एक साथ लेना होती है, मतलब सुबह के दो कैप्सूल एक साथ लेना है और रात को दो कैप्सूल एक साथ लेना है खाने के बाद, ये अच्छे रिजल्ट के लिए। और किसी किसी पेशेंट को दिन में एक एक कैप्सूल भी देते हैं, दिन में दो बार। तो एक कैप्सूल की ये रहा बेनिफिट और बता दिया हूँ इस कैप्सूल को क्या बेनिफिट होती है। तो आप इस वीडियो अच्छे लगे तो एक लाइक कर देना और मिलते नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for this video watching.